हरिओम प्यारे दर्शकों, प्यारे मित्रों, स्वागत है आप सभी का the knowledge Guru के इस रूप चैनल पर। प्यारे दर्शकों, इस वीडियो में जानेंगे Bahula Chaturthi Kab Hai, यानी Sankashti Chaturthi कब है 2023। जानिए श्री कृष्ण और गणेश जी की पूजा विधि, महत्व एवं शुभ मुहूर्त और चंद्रोदय का सही समय क्या है। आइए जानते हैं इस वीडियो में और महत्व के बारे में भी जानेंगे और कथा भी जानेंगे आज इस वीडियो में। तो यहाँ पर वीडियो को अधिक से अधिक शेयर ज़रूर करें ताकि यह जानकारी सभी को प्राप्त हो सके। शुरू करते हैं वीडियो को। इस साल 3 सितंबर को भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की संकष्टी चतुर्थी है। इस चतुर्थी को बहुला चतुर्थी या बहुला चौथ के नाम से जाना जाता है। इस दिन गणेश जी की पूजा के साथ साथ श्री कृष्ण और गायों का पूजन किया जाता है। मान्यता है इस दिन व्रत रखकर भगवान श्री कृष्ण और गणेश जी की पूजा करने से संतान की प्राप्ति होती है। साथ ही साधक को बल, बुद्ध, विद्या और धन धान का आशीर्वाद मिलता है। इस दिन संकष्टी चतुर्थी के साथ साथ बहुला चतुर्थी का भी व्रत रखा जाता है, इसलिए इसे कृष्ण चतुर्थी या बहुला चौथ के नाम से जाना जाता है। ऐसे में आइए जानते हैं बहुला चौथ की पूजा का शुभ मुहूर्त, महत्व और चंद्रोदय का सही समय क्या है। तो आइए जानते हैं वीडियो में। तो भाद्रपद चतुर्थी 2023 तिथि हिंदू पंचांग के अनुसार भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि 2 सितंबर को रात्रि आठ बजकर उनचास मिनट से शुरू होकर 3 सितंबर को शाम छह बजकर चौबीस मिनट तक रहेगी। उदया तिथि 3 सितंबर को प्राप्त हो रही है। ऐसे में संकष्टी चतुर्थी और बहुला चतुर्थी का व्रत 3 सितंबर 2023 दिन रविवार के दिन रखा जाएगा। तो आइए जानते हैं बहुला चतुर्थी की पूजा विधि। तो बहुला चतुर्थी के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करने के बाद व्रत पूजा का संकल्प लें। शाम के समय भगवान गणेश, भगवान श्री कृष्ण और गौ माता की उपासना करें। पूजा के लिए भगवान श्री कृष्ण के किसी ऐसे चित्र या प्रतिमा को पूजा स्थान पर स्थापित करें जिसमें उनके गाय साथ भी हो। सबसे पहले भगवान को कुमकुम तिलक लगाएं और हार फूल अर्पित करें। शुद्ध घी का दीपक जलाएं। इसके बाद अबीर गुलाल आदि चीजें चढ़ाएं। कृष्ण और गणेश जी की पूजा के बाद गाय सहित बछड़े की पूजा करें। अब जान लेते हैं बहुला चतुर्थी का महत्व क्या है। तो धार्मिक मान्यताओं के अनुसार भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि इस दिन भगवान गणेश की उपासना के साथ गौ माता की भी उपासना की जाती है। मान्यता है कि बहुला चतुर्थी के दिन गाय माता की पूजा और सेवा करने से अच्छे पुण्य की प्राप्ति होती है। साथ ही संकष्टी चतुर्थी के दिन भगवान गणेश और चंद्रदेव की उपासना करने से जीवन में आ रही कई प्रकार की समस्याएं दूर हो जाती हैं। तो अब सुन लेते हैं बहुला चतुर्थी व्रत कथा। तो पौराणिक ग्रंथों के अनुसार श्री कृष्ण की लीलाओं को देखने के लिए कामधेनु गाय ने बहुला के रूप में नंद की गौशाला में प्रवेश किया।
श्री कृष्ण जी को यह गाय बहुत पसंद आई। वे हमेशा उसके साथ समय बिताते थे। बहुला का एक बछड़ा भी था। जब बहुला चरने के लिए जाती तब वो उसको बहुत याद करते थे। एक बार जब बहुला चरने के लिए जंगल गई, चरते चरते वो बहुत दूर निकल गई और एक शेर के पास जा पहुंची। शेर उसे देखकर खुश हो गया और अपना शिकार बनाने की सोचने लगा। बहुला डर गई और उसे अपने बछड़े का ही ख्याल आ रहा था। जैसे ही शेर उसकी ओर आगे बढ़ा, भोला ने उससे बोला कि वो उसे अभी ना खाए, घर में उसका बछड़ा भूखा है, उसे दूध पिलाकर वो वापस आ जाएगी, तब वो उसे अपना शिकार बना ले। शेर ने कहा कि मैं कैसे तुम्हारी इस बात पर विश्वास कर लूं? तब भोला ने उसे विश्वास दिलाया और कसम खाई कि वो ज़रूर आएगी। भोला वापस गौशाला जाकर बछड़े को दूध पिलाती है और बहुत प्यार करके उसे वहाँ छोड़ करके वापस जंगल में शेर के पास आ जाती है। शेर उसे देख हैरान हो जाता है। दरअसल ये शेर के रूप में कृष्ण होते हैं जो बहुला की परीक्षा लेने आते हैं। कृष्ण अपने वास्तविक रूप में आ जाते हैं और बहुला को कहते हैं कि मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हुआ, तुम परीक्षा में सफल रही। समस्त मानव जाति द्वारा सावन महीने के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी के दिन तुम्हारी पूजा अर्चना की जाएगी और समस्त जाति तुमको गौ माता कहकर संबोधित करेगी। वह जो भी ये व्रत रखेगा उसे सुख, समृद्धि, धन, ऐश्वर्य और संतान की प्राप्ति होगी।